Rahu और ketu, इनको ज्योतिष में छाया ग्रहास बोला जाता है। इंग्लिश में हम इनको बोलते हैं north node of the moon यानी Rahu, south node of the moon यानी ketu. पहले एक स्टोरी है स्वर भानु की, मैंने पहले कवर करी हुई है, जहाँ पर हम जानते हैं कि ये एक ही होते थे और एक स्टोरी थी समुद्र मंथन की, जहाँ फिर ये Rahu ketu नाम के हमारे नवग्रह मंडल में इनको हमने कैटेगरी में इंक्लूड करा। Hi guys, welcome to my Mahadasha series, जहां मैं कवर कर रहा हूं हर एक प्लैनेट के बारे में। ये मेरा लास्ट वीडियो है जहां मैं Rahu प्लैनेट के बारे में कवर करूंगा। ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं कवर करने जाऊंगा कि Rahu प्लैनेट के साथ इंसान का पेंडिंग कर्मा क्या होता है, उस दशा में जनरली इंसान कैसी सिचुएशंस फेस करता है, और उसके साथ बहुत सारी मिथ्स और बहुत सारे कॉमन अनआंसर्ड टॉपिक्स Rahu को लेके जो मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। और मैं साथ में कवर करूंगा एंड में बहुत प्रैक्टिकल और मॉडर्न रेमेडीज जो आप बहुत सारे लोगों के लिए बहुत फर्स्ट टाइम होगा सुनने का। और हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Rahu को बोला जाता है it's just a head without a body, और जो उसका काउंटर पार्ट है ketu, उसको बोला जाता है it is the headless with the body. अगर मैं Rahu की बात आपको स्पेसिफिकली बताऊं तो Rahu एक बहुत ही अनऑर्थोडॉक्स प्लैनेट माना जाता है ज्योतिष में, जिसको अनकंट्रोलेबल डिजायर्स है, हाईली एम्बिशियस प्लैनेट होता है Rahu. सिंस एक हेड है जिसका कोई शरीर नहीं है, तो वो जो भी कंज्यूम करता है उसको पता नहीं होता है कि उसकी कोई लिमिट है या नहीं है। तो जो Rahu के डिजायर्स होते हैं वो अनकंट्रोलेबल हो जाते हैं। अगर आपको Rahu की पर्सनालिटी समझनी है, मैंने अक्सर अपने इंस्टाग्राम की रील्स पे ये कवर करा हुआ है। आप एक फिल्म देखिए, फिल्म का नाम है पद्मावत। पद्मावत पिक्चर में जो रणवीर सिंह ने खिलजी का रोल प्ले करा है, Rahu की पर्सनालिटी भी एग्जैक्टली सेम है।
ये क्या किया तुमने?
जैसे Rahu बहुत ही हाईली इंटेलिजेंट है,
खिलजियों का परचम बुलंद रहे, खिलजियों का परचम बुलंद रहे।
खिलजी का कैरेक्टर हम देखते हैं बहुत ही इंटेलिजेंट होता है, बहुत ही एम्बिशियस होता है,
हम खिलजियों ने साथ मिलकर एक ख्वाब देखा था कि एक दिन हमारा परचम सारे जहां पर लहराएगा।
और उसको नहीं फर्क पड़ता कि वो बाय हुक या क्रुक अपना काम निकालना चाहता है। उसी तरीके से Rahu भी थोड़ा सा डिस्टीवियस प्लैनेट हो जाता है, उसको मॉरली राइट या मॉरली रॉन्ग चीज़ें ऐसे फर्क नहीं पड़ती।
आप भी मायूस मत होइए, हमारे पास भी आपके लिए एक तोहफा है। इख्तियार चाचा जान हमारी जान।
Rahu को सब कुछ अभी चाहिए और Rahu को लगता है कि why not, मैं भी डिजर्व करता हूं सारी अच्छी चीजें।
बुखारा
जब खाने को इतना कुछ है तो हम खौफ क्यों खाएं?
चलिए जानते हैं कि Rahu का पेंडिंग कर्मा एक native पे किस बारे में होता है। जैसे अब तक जो भी हमने वीडियोस कवर करी उसमें हमने ये जाना कि हर प्लैनेट का एक पेंडिंग कर्मा होता है इंसान पे, जो उस दशा के अंदर वो फेस करता है, उससे चैलेंजेस फेस करता है। अगर मैं प्लैनेट mars की बात करूं तो प्लैनेट mars का पेंडिंग कर्मा जनरली होता है आपके मेल फ्रेंड्स और ब्रदर्स के साथ, लैंड रियल एस्टेट इश्यूज के साथ। उसी तरीके से अगर मैं saturn की बात करूं तो saturn का जनरली पेंडिंग कर्मा होता है आपका टाइम मैनेजमेंट के साथ। तो उसी तरीके से जो Rahu का पेंडिंग कर्मा है, almost like planet Mercury, it is with dealing with misdirection and decision making. Basically Rahu time period में ना इंसान थोड़ा सा मिसगाइडेड फील करता है, मिसडायरेक्टेड फील करता है कि where am I going in life, मैं लाइफ में कर क्या रहा हूं। ये सारे सवाल इंसान को बॉदर करते हैं। मिसडायरेक्शन भी इस तरीके से कुछ होती है इंसान के साथ कि इंसान को लगता है कि उसे उस तरफ जाना है, बट रियलिटी उसे किसी और तरफ ही लेके चले जाती है। That's, that's what happens in Rahu time period and that is the pending karma. एक सवाल और आता है कि Rahu की दशा अगर मिसडायरेक्शन के साथ पेंडिंग कर्मा दे रही है तो अच्छे रिजल्ट कब देती है या देती भी है क्या नहीं? टू बी ऑनेस्ट, Rahu थोड़ा सा मिस इंटरप्रेटेड सा प्लैनेट है। उसका जो परसेप्शन बनाया हुआ है हमारी एस्ट्रोलॉजिकल सोसाइटी में या फिर हमारी मॉडर्न रील्स में या जो कंटेंट फ्लो होता है उसमें Rahu को थोड़ा सा मिसगाइड करा हुआ है। Rahu कभी-कभी बहुत एक्सेलेंट रिजल्ट देता है। एक Rahu के बारे में कहावत होती है कि Rahu doesn't make people millionaires, in fact Rahu makes people billionaires. So coming back to Rahu अच्छे रिजल्ट्स देता कब है? Rahu के रिजल्ट्स डिपेंड करते हैं दो चीजों पे, आप इनको नोट डाउन कर लीजिए। Rahu वेदर रिजल्ट्स अच्छे देगा या रिजल्ट्स हाईली नेगेटिव देगा, वो डिपेंड करेगा फर्स्ट उसके डिस्पोजिटर की प्लेसमेंट पे और दूसरा उसके Nakshaktra लॉर्ड की प्लेसमेंट पे। जहां पर भी Rahu बैठे हैं उसके मकान मालिक की खुद स्थिति कैसी है, कहीं 6 8 12 में तो नहीं है, खुद नेगेटिवली इंपैक्टेड तो नहीं है, वो काफी सारा Rahu की जो दशा का एनालिसिस है वो डिफाइन करेगा। और सेकंड, Rahu जिस नक्षत्र में प्लेस्ड है उसके मालिक, उनकी स्थिति कैसी है, उस पर डिपेंड करेगा कि Rahu अपने रिजल्ट्स कैसे देगा। सो, अगर इन दोनों के, आ, हमारे डिस्पोजिटर की प्लेसमेंट और Nakshaktra लॉर्ड की प्लेसमेंट अगर अच्छी है तो Rahu के रिजल्ट्स अच्छे भी हो जाते हैं एंड वाइसा वर्सा भी होगा। अब एक चीज और कवर कर लेते हैं कि Rahu टाइम पीरियड में जनरली इंसान के साथ होता क्या है या वो जनरली बिहेव कैसे करता है। तो गाइज इसको आप ऐसे समझो कि Rahu ना हमेशा आपको एक्सट्रोवर्ट बनाएगा Rahu टाइम पीरियड, और ketu या ketu टाइम पीरियड हमेशा आपको इंट्रोवर्ट बनाएगा।
तो Rahu टाइम पीरियड में जनरली क्या होता है कि इंसान एक तो थोड़ा अनऑर्थोडॉक्स हो जाता है, हाईली एम्बिशियस हो जाता है, सर्टन ऑब्सेशंस भी हो सकते हैं उसे Rahu टाइम पीरियड में, क्योंकि Rahu मैंने आपको जैसे बताया था ना, उसको ना आता ही नहीं है, उसको पता ही नहीं है कि रिस्ट्रिक्शन क्या होती है, लिमिट क्या होती है, क्योंकि उसका शरीर ही नहीं है। तो जो भी कंज्यूम करता रहता है उसे अनलिमिटेड डिजायर्स चाहिए। तो Rahu टाइम पीरियड के अंदर इंसान थोड़ा एक्सप्लोरिव एक्सप्लोरर हो जाता है, थोड़ा सा अनऑर्थोडॉक्स हो जाता है, उसको लगता है कि वो नई नई चीज़ें ट्राई करे। ये Rahu टाइम पीरियड की सर्टन सिग्निफिकेशंस हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि इंसान को ऑब्सेशंस भी हो जाती हैं, Rahu बहुत हाईली ऑब्सेसिव कर देता है। तो Rahu आपका जिस भी घर में बैठ जाएगा ना, उस sign और house की प्रॉपर्टीज को लेके स्पेशली उसके टाइम पीरियड में आप हाईली ऑब्सेसिव हो जाओगे। ऐसा देखा गया है Rahu टाइम पीरियड में। Rahu टाइम पीरियड में बेसिकली इंसान को लगता है कि वो भी अच्छी चीज़ें डिजर्व करता है। Rahu टाइम पीरियड जैसे मैं आपको बताया ना, आप खिलजी की स्टोरी देखिए, पद्मावत फिल्म देखिए, रा, Rahu टाइम पीरियड में आपको लगेगा कि मैं हुक बाय क्रुक कुछ चीज़ अचीव करूं, तो जो आपका एक पैरामीटर है राइट और रॉन्ग का, वहां थोड़ा सा आप थोड़ा सा हिल सकते हैं। Rahu टाइम पीरियड आपको थोड़े से अनएथिकल वेज या maybe at times illegal ways जो सोसाइटी की नज़रों में मे बी एक्सेप्टेबल ना हो, उन तरीकों से भी, उन सोर्सेज से भी आपको पैसे या अपने डिज़ायर्स को अचीव करने पे थोड़ा सा फोर्स कर सकते हैं, इनकरेज कर सकते हैं। जैसे Rahu टाइम पीरियड में इंसान को होता है कि उसको क्विक पैसा कमाना है, इमिडिएटली पैसा कमाना है, और उस चक्कर में वो हो सकता है गैम्बलिंग में घुस जाए, बेटिंग में घुस जाए। Rahu टाइम पीरियड के अंदर ये भी देखा गया है आजकल लोग बहुत ज़्यादा foreign exchange, stock market trading, इसके अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो जाते हैं, और उनको क्योंकि दिख रहा होता है कि इससे बहुत सारा पैसा कमाने का स्कोप है। Rahu बेसिकली क्या करता है, Rahu के हिसाब से लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस, बाउंड्रीज जैसी कोई चीज़ होती नहीं जैसे प्लैनेट saturn की होती है। Rahu की इनफैक्ट एनर्जी को मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन भी करूं तो Rahu की एनर्जी एम्पलीफिटिक होती है, बहुत ज़्यादा एम्पलीफाई करती है। जैसे अगर jupiter एक्सपैंड करता है तो Rahu आप सोचिए एम्पलीफाई करता है। तो Rahu इनफैक्ट किसी भी प्लैनेट के साथ बैठ जाता है तो वो उसकी भी नेचर को ऐसे कॉपी करके उससे ज़्यादा बेटर उसकी एक्टिंग करके दिखा सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को आपको एक प्लैनेट एसोसिएशन में एग्जाम्पल देना हो तो अगर Rahu और मंगल किसी का साथ बैठ जाएंगे तो mars होते हैं हमारी एनर्जी, हमारा गुस्सा, तो Rahu मंगल के साथ बैठ के अंगारक योग बनाता है, क्योंकि Rahu mars के उस अग्रेशन को एम्पलीफाई कर देता है। उसी तरीके से अगर मैं Rahu mercury कॉम्बिनेशन की बात करूं तो mercury होती है हमारी इंटेलिजेंस, हमारी कम्युनिकेशन।
जनरली मैंने देखा गया है कि Rahu mercury कॉम्बिनेशन वाले लोगों से आप बहस में जीत नहीं सकते, और Rahu फिर mercury की जो इंटेलिजेंस की ट्रेट्स हैं, जो उसकी कम्युनिकेशन की ट्रेट्स हैं, उनको एम्पलीफाई कर देता है। ये Rahu का नेचर है गाइस। बेसिकली Rahu जिस भी घर में बैठ जाएगा या जिस भी राशि में बैठ जाएगा, उसके ट्रेट्स को वो नंबर वन करना चाहेगा, क्योंकि Rahu के हिसाब से वो जहां पर भी बैठ जाएगा वहां उसको उन एरियाज को परफेक्ट करना है। Rahu is like जहां पर भी बैठ जाएगा he wants to be number one there. तो आप इनफैक्ट ये भी चेक कर सकते हैं अपनी स्पेसिफिक कुंडली के अंदर कि जहां पर भी आपका Rahu बैठा हुआ है ना, आप उस जगह को लेके हमेशा नंबर वन बनना चाहते हो। और इसके अंदर आयरॉनिक बात ये होती है कि आप उस घर को नंबर वन कराने के चक्कर में और उस घर को परफेक्ट करने के चक्कर में थोड़ा सा फिर खराब करना शुरू कर देते हो। That is what somewhat Rahu की जो एक एक्सप्लेनेशन है गाइस। मिथ्स अबाउट Rahu. चलिए थोड़ी सी ना जो मिसकंसेप्शंस हैं और मिथ्स हैं Rahu के बारे में, इसको थोड़ा सा कवर करते हैं, क्लियर करते हैं। एक तो ना ये परसेप्शन बना हुआ है कि Rahu हमेशा खराब ही होगा, जैसे मैंने आपको पहले बताया, Rahu हमेशा खराब नहीं होता। सर्टन कॉम्बिनेशंस में Rahu योग कारक इफेक्ट भी देता है। आपको पता है Rahu अगर किसी का भी तीसरे, छठे, दसवें या ग्यारहवें घर में हो, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है वो। होता क्या है कि Rahu कभी-कभी त्रिकोण और केंद्र घरों के अंदर थोड़ा सा नुकसान ज्यादा करता है। देखिए गाइस, आप बात समझिए, Rahu ना एक शक का ग्रह है, एक संदेह का ग्रह है। Rahu इंफेक्शन भी देता है। तो ऐसा बोला जाता है जनरली कि Rahu जैसा प्लैनेट थोड़े से नेगेटिव house में अच्छा करता है, तो तभी सिक्स्थ house का Rahu कहते हैं बहुत अच्छा होता है लोगों का। थर्ड house का Rahu इनफैक्ट कहते हैं इंसान को खिलाड़ी बना देता है, बहुत अच्छा होता है थर्ड house का Rahu. तो Rahu की सारी प्लेसमेंट्स नेगेटिव नहीं होती हैं। तो लाइक I told you कि third, sixth, tenth, eleventh is a good placement for Rahu. Plus अगर Rahu इसमें अपने अच्छे साइंस में बैठे हैं then it makes it even more better. मैंने जो अभी आपको बात बताई कि Rahu शक का ग्रह है, संदेह का ग्रह है, इंफेक्शन का ग्रह है, इसको थोड़ा सा मैं एलैबोरेट करना चाहता हूं। Rahu बेसिकली क्या करता है, थोड़ा इंफेक्शन का कारक भी होता है। तो जैसे मान लीजिए कि हर house ना आपके बॉडी पार्ट्स को रिप्रेजेंट करता है। अगर हम बात करें आपके एट्थ house की, तो एट्थ house रिप्रेजेंट करता है आपका जो थोड़ा सा रिप्रोडक्टिव एरिया हो गया बॉडी का। तो Rahu कभी-कभी एट्थ house में आपको आपके प्राइवेट पार्ट्स के वहां इंफेक्शन देने की टेंडेंसी रख सकता है। That's what I am trying to tell you. उसी तरीके से मैंने आपको बताया Rahu संदेह, सस्पिशन और ऑब्सेशन का घर है। तो Rahu जिस भी घर में बैठ जाता है उस रिलेटेड आप अपने फैमिली मेंबर्स या ह्यूमन रिलेशनशिप के बारे में क्वेश्चन जरूर करिएगा। जनरली ऐसा जैसे देखा गया है कि सातवें घर से हम क्या देखते हैं, बिजनेस पार्टनरशिप्स, और क्या देखते हैं, शादी। तो सातवें घर का Rahu इंसान को जनरली बहुत सस्पिशियस कर देता है अपने मैरिज को लेके, अपने बिजनेस पार्टनरशिप्स को लेके। इनफैक्ट ऑब्सेशन भी देता है कि मैं इस मैरिज को परफेक्ट क्रिएट करूं, ये बिजनेस पार्टनरशिप परफेक्ट बनाऊं, और उस चक्कर में क्या होता है, चीज़ें थोड़ी ख़राब हो जाती हैं। कभी भी किसी चीज़ को आप ज़रूरत से ज़्यादा ओवर परफेक्ट करने की कोशिश करोगे, उसको आप नंबर वन बनाने की ज़रूरत से ज़्यादा कोशिश करोगे, तो ये एक यूनिवर्सल लॉ है कि वो चीज़ फिर आप खुद ही ख़राब करना शुरू कर दोगे। So this is what Rahu does. But आपको Rahu को पूरा नेगेटिवली इसलिए नहीं लेना चाहिए क्योंकि Rahu जैसे planets को पैसिफाई करना कंपैरेटिवली ईजी होता है in comparison to planets like Jupiter. Guru जैसे graha को शांत करना, प्लीज करना मुश्किल है। Rahu जैसे प्लैनेट को शांत करना आसान है। Rahu को आप ऐसे समझो जैसे आपके मोहल्ले में, कॉलोनी में एक कोई बड़ा वायलेंट सा और थोड़ा क्रिमिनल माइंडेड कोई इंसान रहता हो। अगर आप उससे पंगे लोगे तो वो क्या करेगा, आपको परेशान भी करेगा, आपकी मोहल्ले की लिविंग को, आपकी गाड़ी भी ठोक सकता है। बट अगर आप इसी क्रिमिनल माइंडेड आदमी के साथ दोस्ती कर लो, ये फिर आपका दोस्त बन जाएगा। वो इनफैक्ट इंश्योर करेगा कि आपकी गाड़ी को कोई हाथ ना लगाए, कि आप सेफ हो अपने मोहल्ले में। तो Rahu की पर्सनालिटी भी समवॉट ऐसी है। अब आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताता हूं Rahu के बारे में और उससे जो प्रोफेशंस एसोसिएटेड है उनके बारे में। Rahu का ना काम किसी भी चीज जो थोड़ी सी गंदी हो उससे एसोसिएटेड होती है। जैसे मैं आपको थोड़ी एग्जांपल्स देता हूं। कोई भी लोग जो गुटके का काम करते हैं, तंबाकू का, बेटिंग का काम करते हैं, सट्टा खिलाते हैं, उनका Rahu बहुत अच्छा होता है और Rahu इन कामों को बहुत सपोर्ट करता है। तो जैसे थोड़े मैंने गंदे काम बोले, तो आप सोचिए जो पैथोलॉजी लैब्स चलती हैं जहाँ लोग आते हैं अपना ब्लड सैंपल देने, यूरिन सैंपल देने, सलाइवा का सैंपल देने, ये सारे प्रोफेशंस हैं जो Rahu के साथ एसोसिएटेड होते हैं गाइस। तो गाइस जो भी ये काम हो गए आपका लिकर इंडस्ट्री से लेके जो फेमस लिकर बैरन्स होते हैं या जिनको गुटखा किंग्स कहते हैं, या फिर आप सिगरेट इंडस्ट्री होगी, टबैको इंडस्ट्री, ये सारे के सारे काम बहुत अच्छे हो जाते हैं Rahu के साथ। और भी प्रोफेशंस हैं Rahu के। Rahu का काम बहुत अच्छा है जो भी फर्टिलाइजर का काम करना चाहते हैं, जो लोग खाद बनाना चाहते हैं, जो भी ऑर्गेनिक हाइड्रोकार्बन्स का काम करते हैं या फिर रिसाइकलिंग का काम करते हैं, ये सारे नए मॉडर्न प्रोफेशंस हैं जो Rahu के साथ एसोसिएटेड है। मैंने बहुत सर्टन नए कंपनी सुनी है जहां पर लोग यूज्ड पानी की वाटर बॉटल्स, प्लास्टिक की बॉटल्स से वो अपने प्रोडक्ट्स बना रहे होते हैं। उन सबका Rahu बहुत अच्छा है। Rahu आपका टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, आपका IT industry से रिलेटेड है। तो Rahu आज की डेट में हम बोलते हैं वाईफाई है, सॉफ्टवेयर है। जो भी Rahu की दशा से अंडरगो कर रहा है, वो अपने आप को टेक्नोलॉजिकली एडवांस करे, वो आईटी इंडस्ट्री के अंदर कुछ काम करे। मैं तो कहता हूँ स्टॉक मार्केट में आईटीसी का शेयर लेना भी बहुत अच्छी रेमेडी हो जाती है Rahu के लिए। तो Rahu का टाइम कभी भी आएगा, आप अगर ये कुछ काम से अपने आप को एसोसिएट करेंगे, जैसे दवाई क्या है, जो दवाई यानी ड्रग्स, ड्रग्स को हम नशा नशा भी कहते हैं, ड्रग्स को हम दवाई भी कहते हैं। तो Rahu के टाइम में आपको दवाई खानी है तो या नशे के रूप में आप ड्रग्स की तरह खाओ या दवाइयों का काम कर लो। मैं बेसिकली ये बोलना चाह रहा हूँ, Rahu टाइम पीरियड आपको थोड़ी सी गंदी जगह लेके जाएगा, तो उस गंदी जगह पे आप खुद ही अपनी मर्जी से जाके ये सारे काम अगर आप कंसिडर करोगे करना, तो वो दशा बहुत अच्छी कटना शुरू हो जाती है। इनफैक्ट अभी जो मैंने आपको रिसेंटली बोला, Rahu का काम आपका रिसाइकलिंग के साथ होता है। तो आजकल जैसे हम बहुत सारे, हमारा वैसी जो यूनिवर्स, हमारी इकोनॉमी है, हमारी कंट्री है, हमारी अर्थ है, वहाँ पर ये सारे ग्लोबल इश्यूज आ रहे हैं कि हमारे पानी गंदा हो रहा है, हमारा सॉइल हम, हम ख़राब कर रहे हैं। तो हम जितना अपनी नदियों को साफ रखेंगे, हम अपने आसपास के सराउंडिंग्स को क्लीन रखेंगे, रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पे हम फोकस करेंगे और रिसाइकलिंग करेंगे, आप अपना Rahu अच्छा कर सकते हो। Rahu आपको पॉजिटिव इफेक्ट्स देना शुरू कर देगा। इनफैक्ट इससे होगा क्या कि आपको नेम फेम रिकग्निशन भी मिलेगी और आप सोसाइटी में, समाज में एक अच्छा काम भी करोगे और Rahu भी अपना बढ़िया करोगे। Rahu ketu गाइस हमारे नवग्रह मंडल का एक पार्ट है। हमारे गुरुजी हमें समझाते हैं कि जब ब्रह्मा जी भी Rahu ketu को अलग नहीं कर पाए तो हमारा क्या इन पे कंट्रोल है। तो हम इनको अवॉइड तो कर नहीं सकते, बट इनको पैसिफाई और खुश ज़रूर कर सकते हैं। तभी जो मैंने आपको ये सर्टन रेमेडीज़ बताई हैं या Rahu रिलेटेड लाइफस्टाइल बताया है, ये बहुत इफेक्टिव लाइफस्टाइल है। और ऐसा देखा गया है कि जब लोगों ने अपने लाइफस्टाइल को और अपनी दशा आते हुए Rahu के समय ये रेमेडीज़ करी, तो Rahu की नेगेटिविटी वो काफ़ी पैसिफाई कर पाए थे। इनफैक्ट उस Rahu टाइम पीरियड में उनको हाईली सक्सेस भी मिला और उन्होंने काफ़ी सारा पैसा भी कमाया। Rahu को बेसिकली एक गंदा स्थान बोला गया है और jupiter को एक अच्छा स्थान बोला गया है। तो आप इसको ऐसे समझिए, जो मैंने अभी लाइन बोली, गंदा स्थान और अच्छा स्थान, जो हम दिल्ली एनसीआर में जो लोग रहते हैं, हम देखते हैं कि यहाँ बहुत सारे 50 लाख से भी ज़्यादा फ्लैट्स हैं। आप देखिए कि जितने भी फ्लैट्स हैं, कोई ऐसा फ्लैट है जहां पर टॉयलेट ना हो, राइट? ऐसा नहीं है। ऐसे फ्लैट ज़रूर होंगे जहां पर आपको शायद मंदिर ना मिले, टेम्पल रूम ना मिले, बट ऐसा कोई भी फ्लैट नहीं होगा जहां आपको टॉयलेट नहीं मिले। Rahu is that toilet guys. आप ऐसे समझो कि हमारी जो ह्यूमन बॉडी भी है, हमारे ह्यूमन बॉडी में रेस्पिरेटरी सिस्टम है, लिम्फेटिक सिस्टम है, उसी तरीके से एक्सक्रीटरी सिस्टम भी है। We need that to survive, right? So like in that sense हमारे घरों पे टॉयलेट होना एक इंटेग्रल पार्ट है ना, इवन दो वो एक गंदा स्थान है। तो Rahu ketu भी वो हमारे टॉयलेट है गाइस, वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं और एक बहुत इंटेग्रल पार्ट है हमारे नवग्रह के। तो गाइस रेमेडियल पार्ट पे आ जाता हूं मैं। तो Rahu बेसिकली मैंने आपको बताया सिंस गंदा काम है, गंदा एक स्थान है, तो Rahu टाइम पीरियड के अंदर आप ये सर्टन रेमेडीज करिए जो मैंने आपको अभी कवर करी है। तो Rahu के टाइम में अगर आप गंदगी को साफ रखेंगे बेसिकली, अब जैसे मैंने आपको बताया आप रिसाइकलिंग करेंगे, तो ये बहुत अच्छी रेमेडीज हैं। Rahu के टाइम पीरियड में जैसे हम बोलते हैं कि आप कोड़ियों की सेवा करिए, उनको ब्लैंकेट दीजिए, आप साथ में आ, उनका खाना खिलाइए, ये सर्टन रेमेडीज हैं जो Rahu टाइम पीरियड में आप कर सकते हैं। Rahu टाइम पीरियड में आप दवाइयों का काम करिए। अब दवाइयाँ जो हमारी ड्रग्स होती हैं वो सिर्फ नशे तक लिमिट नहीं करती, आप उनको नॉर्मल सेल परचेज भी कर सकते हैं, राइट। तो Rahu टाइम पीरियड के अंदर आपको वही पैथोलॉजी लैब्स का आप काम कर सकते हैं, आप कोई पेट्रोलियम हाइड्रोकार्बन्स का काम भी कर सकते हैं, आप खाद बना सकते हैं, आप फर्टिलाइजर्स बना सकते हैं। जो आजकल हमारे एमसीडी की कंस्ट्रक्शन साइट्स बनी हुई हैं नहीं, वो भी Rahu से एसोसिएट हो जाती हैं। तो जब भी Rahu का टाइम आए आप इन सब चीज़ों पे फोकस करना स्टार्ट करेंगे और बहुत स्मूथ और अच्छी तरीके से ये दशा आप देखेंगे, आप निकाल पाएंगे। तो गाइज हमने इस वीडियो में अगर आप गौर करो Rahu के बारे में काफ़ी नई नई चीज़ें कवर करी। ये तो ठीक है कि Rahu का पेंडिंग कर्मा हमें पता लग गया मिस डायरेक्शन के साथ है, बट उसके अलावा आज हमने ये समझा कि Rahu की मिथ्स क्या हैं जो हमारी सोसाइटी में बनी पड़ी है। आज हमने ये भी सीखा कि Rahu के साथ नए नए प्रोफेशंस क्या हैं जो एसोसिएटेड हैं और उसके साथ नई रेमेडीज क्या हैं जो हम कर सकते हैं Rahu टाइम पीरियड में। हमारी कम्युनिटी, ये जो Merastro पेज है, हमारा एजेंडा ये है कि हम इस वीडियोस के थ्रू प्रैक्टिकली मॉडर्न वे से एस्ट्रोलॉजी को डिकोड कर सकें और हम आजकल एक मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी को एज अ लाइफस्टाइल लिव कर सकें। तो इस वीडियो के माध्यम से भी मैं आपको Rahu के बारे में काफ़ी सारी मिथ्स ब्रेक करने की कोशिश करी और मैं आपको बताना चाह रहा था कि Rahu को सिर्फ एक नेगेटिव परसेप्शन से हमें नहीं देखना है। Rahu आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट प्लैनेट है हमारे लिए। इनफैक्ट जो मैं आपसे सोशल मीडिया के थ्रू आपसे कम्युनिकेट करके वीडियो बना रहा हूं, that is also Rahu guys. आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपका Rahu कहाँ प्लेस्ड है और आपकी अगर Rahu की दशा कब आ रही है या आई थी तो आपके लिए दशा कैसे गई थी। So I will see you soon.